Hey guys, Right Angle Academy में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर योगेश सुठवाल। बिल्कुल आपकी यहाँ पे नेट जेआरएफ 2023 की यहाँ पे रिवीजन सीरीज अपन ने यहाँ पे शुरुआत की है। नेट जेआरएफ का एग्जाम 2023 जो कि 7 दिसंबर से अपना शुरू होके 14-15 तक अपना एग्जाम जाएगा। Geography की स्टूडेंट्स की अपन बात करें तो ट्वेल्थ दिसंबर को यहाँ पे एग्जाम की डेट यहाँ पे आ चुकी है। उसी की रिवीजन सीरीज में, रिवीजन सीरीज का स्टार्ट करने का बेसिक मकसद यहाँ पे ये है कि जो भी पीवाईक्यूज का अपन ने देखा, सीरीज अपन ने चलाई, बहुत सारी उसमें यूनिट अपन ने कवर की, उसके हिसाब से कौन-कौन से टॉपिक ऐसे हैं जहां से क्वेश्चंस आने की बहुत ज्यादा संभावना है या फिर 100% वहां से क्वेश्चन उठता ही है। ठीक है, उन उन टॉपिक्स को अपन जितना टाइम बचा है उसके हिसाब से अपन यहाँ पे कवर करने वाले हैं, रिवीजन सीरीज में यहाँ पे कवर करने वाले हैं। ठीक है, जैसे आज का टॉपिक अपन ने यहाँ पे लिया है विश्व की प्रमुख जनजातियां, जो ट्राइब्स हैं, बहुत पूरी दुनिया की जो ट्राइब्स हैं कौन-कौन से एरियाज में रहती हैं और उनका नाम क्या है। तो यहाँ पे इस टाइप का क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कॉलम मैच में भी, या फिर वन, वन, वन लाइनर की अपन बात करें तो डायरेक्ट भी पूछ लिया जाता है कि बुशमैन है, युकागीर है, सेमांग है, कौन से रीजन में रहते हैं, पूरी दुनिया की अपन बात करने वाले हैं। वैसे यहाँ पे कॉलम मैच के क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाते हैं, A B C D one two three four ऐसे कॉलम मैच करने का। तो कौन कौन सी जनजातियां हैं, कौन से रीजन में हैं, एकदम बहुत शॉर्ट में, ज्यादा डिटेल में यहाँ पे अपन नहीं जाएंगे क्योंकि यहाँ पे फैक्चुअल चीजें यहाँ पे रहेगी। ये जैसा टॉपिक है अपना, फैक्चुअल चीजें हैं कि जनजातियां हैं कौन से रीजन में यहाँ पे रहती हैं, तो ये चीज अपन यहाँ पे शुरुआत करने वाले हैं। चलिए बिना देरी के शुरुआत करते हैं। सेशन को बहुत लंबा नहीं रखेंगे क्योंकि टाइम का बहुत अहमियत है, कम, कम टाइम में अपनी ज्यादा चीजें यहाँ पे कवर हो जाएं, उसी की अपन यहाँ पे कोशिश करने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरुआत अपन कर रहे हैं, यहाँ पे जनजातियां रहेंगी और यहाँ पे कौन सा एरिया है अपन देखें। सबसे पहले एस्कीमो की बात करें, खूब सुना हुआ है अपन ने, कहानियां खूब सुनी है। एस्कीमो जो जनजातियां हैं, ट्राइब है, वो आपके कनाडा और ग्रीनलैंड का जो टुंड्रा वाला जो प्रदेश है, जो आपका जो ये अर्थ है उसका हायर लैटिट्यूड्स वाला जो रीजन है, ये इक्वेटर है, ये हायर लैटिट्यूड्स वाला जिसको अपन टुंड्रा प्रदेश है, जो बर्फ से ढके रहते हैं, वहां पर आपका एस्कीमो लोग यहाँ पे रहते हैं। ठीक है, ग्रीनलैंड का एरिया हो गया, कनाडा का नॉर्दर्न वाला पार्ट, वहां पे एस्कीमो यहाँ पे निवास करते हैं। एस्कीमो एक जनजाति है।
स्लेज गाड़ी का वो अपना यूज़ करते हैं और बहुत सारी यहाँ पे कहानियाँ सुनी हैं। स्लेज गाड़ी को कुत्तों के द्वारा वहाँ पे खींचा जाता है। तो ये ये कहानी आपने सुनी होगी एस्किमो जनजाति को लेके। अपने मांस को इकट्ठा करते हैं वो जब बहुत ज़्यादा सीज़न रहेगा बर्फ़ वाला, उसमें यूज़ करते हैं एस्किमो। सैमोइड्स जो जनजाति है वो एशियाई टुंड्रा, एशिया का जो साइबेरिया वाला जो रीजन है, उस रीजन में रसिया वाला जो रूस वाला जो क्षेत्र है, वहाँ पे ये लोग निवास करेंगे सैमोइड्स। एशियाई टुंड्रा, ये वाला जो टुंड्रा प्रदेश, टुंड्रा एक बेसिकली रीजन है जहाँ पे बर्फ़ से ढका रहता है, हायर लैटिट्यूड्स में रहता है और टेम्परेचर आपका माइनस चालीस तक, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री तक पहुँच जाता है। उन रीजन्स को कहते हैं। तो यहाँ पे सैमोइड्स हो गए एशियाई टुंड्रा में। माओरी का आपने खूब नाम सुना होगा। माओरी जो ट्राइब है वो आपकी न्यूजीलैंड वाले जो रीजन में है। आपका ये अर्थ है, ये ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे जो न्यूजीलैंड का जो रीजन है ये भी हायर लैटिट्यूड्स में रहते हैं, मतलब कि उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों में माओरी रहते हैं, निवास करते हैं। दो ही चीजें अपन यहाँ पे देख रहे हैं, उनकी अंदर जा जाके उनकी डिटेल्स में अपन नहीं, यहाँ पे क्वेश्चंस बेसिकली इसी टाइप का फॉलो हो रहा है, देखा जा रहा है कि ये वाली जनजाति कहाँ पे रहती है, ठीक है। एबोर्जिन्स की अपन बात करें, एबोर्जिन्स जो हैं वो आपके ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी हैं। न्यूजीलैंड के बाद आपकी बात हो रही है यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी Aborigines, A B O R G I N I S, Aborigines हैं पश्चिमी और मध्य क्षेत्र में। ये आपका ऑस्ट्रेलिया है, मान लो कि ऑस्ट्रेलिया के जो ये वाला जो पार्ट है, डेजर्ट वाला पार्ट है, उसके पश्चिम में और मध्य एरिया में ये जनजाति है। यहाँ पे डेंसिटी वैसे भी देखा जाए तो कम है ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी वाले रीजन में, ईस्टर्न वाले पार्ट में डेंसिटी ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे एबोर्जिन्स हो गए आपके पश्चिमी व मध्यवर्ती ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी है। पश्चिमी और मध्यवर्ती रीजन हो गया किसका, ऑस्ट्रेलिया का, ठीक है। चारों यहाँ पे कवर हैं, आगे बढ़ते हैं, टाइम बर्बाद अपन नहीं करेंगे यहाँ पे। बंटू या फिर बांटू जो जनजाति है दक्षिणी अफ्रीका और मध्य अफ्रीका का, ये आपका अफ्रीका वाला ये कॉन्टिनेंट है, तो दक्षिणी अफ्रीका और मध्य अफ्रीका का ये जो रीजन है बांटू जनजाति है वहाँ पे निवास करेगी, ठीक है। गाउचो जो जनजाति है दक्षिणी अमेरिका के उरुग्वे और अर्जेंटीना के पंपास वाला जो एरिया है, ये आपका दक्षिणी अमेरिका वाला ये रीजन है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे ये अर्जेंटीना, ये अर्जेंटीना, ये चिली और ये अर्जेंटीना वाला रीजन हो गया, और ये आपका उरुग्वे और पराग्वे वाले इस रीजन में यहाँ पे कंपास, कंपास घास के मैदान और इस रीजन में यहाँ पे पंपास के जो ग्रासलैंड एरिया है वहाँ पे गाउचो जनजाति का निवास करता है। खिरगीज, खूब आपने नाम सुना है, खिरगीज जो जनजाति है मध्य एशिया का स्टेपी, जो अनाज का भंडार है, पूरी दुनिया का अनाज का भंडार है, वहाँ पे आपकी खिरगीज जनजाति निवास करती है। मध्य एशिया में, मध्य एशिया में जो ताजिकिस्तान है आपका, ठीक है, स्टेपी वाला रीजन है। मध्य एशिया में भी कौन से कंट्री की बात करें, ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, इस एरियाज में जो जनजाति रहती है किर्गिज जनजाति। मसाई की अपन बात करें तो मसाई है आपका पूर्वी अफ्रीका में, ये अफ्रीका का ईस्टर्न वाला पार्ट है ये वाला। बेसिकली और भी ज्यादा देखें तो अपन मसाई केन्या वाला, तंजानिया वाला जो रीजन है, ईस्टर्न पार्ट वाला, पूर्वी अफ्रीका, उसमें आपकी मसाई जनजाति निवास करती है। आगे बढ़ते हैं, पिग्मी जनजाति का आपने खूब नाम सुना होगा। पिग्मी जनजाति निवास करती है कांगो नदी के बेसिन में। कौन से कंट्री में? कांगो या फिर जायरे जो कंट्री है उस कंट्री में निवास करती है। पिग्मी कम हाइट के लोग रहते हैं, केला बहुत खाते हैं, सीसी मक्खियाँ बार बार काट देती हैं, इसलिए मिट्टी का लेप रखते हैं। तो पिग्मी जनजाति है आपकी कांगो नदी। कांगो नदी है आपकी अफ्रीका में, ये अफ्रीका है, अफ्रीका में इस प्रकार से फ्लो करके यहाँ पे अपना पानी गिराती है दक्षिणी अटलांटिक में। पपुआंस, न्यू पपुआ गिनी के नाम से आप देखेंगे तो न्यू गिनी, न्यू गिनी जो आइलैंड है उसी का यहाँ पे पार्ट है, न्यू गिनी का पा-, पार्ट है पपुआ, पपुआ न्यू गिनी, ठीक है। पपुआ एक अलग से, अ, कंट्री है, Papua New Guinea, P, P N, Papua New Guinea, जहाँ पे अभी नरेंद्र मोदी जी जहाँ पे गए थे, वहाँ के प्रधानमंत्री ने भारत के नरेंद्र मोदी के पैर छुए, वो कंट्री है आपका पपुआ न्यू गिनी। तो पपुआंस जो आपके पपुआंस, पपुआ न्यू गिनी नाम से ही पता लग रहा है, पपुआ न्यू गिनी, ये न्यू गिनी हो गया, ठीक है। बेसिकली ये इंडोनेशिया के नॉर्थ में, ये इंडोनेशिया के बहुत सारे आइलैंड हैं, तो यहाँ पे आपको मिलेगा पपुआ न्यू गिनी, एशिया में ही आता है, एशिया में ही आता है ये, और ये है आपका न्यू गिनी। इंडोनेशिया का जो समूह है आइलैंड्स का, उस समूह के नॉर्दर्न पार्ट में आपका ये मिलेगा। रेड इंडियंस, रेड इंडियंस आपके बेसिकली उत्तरी अमेरिका के निवासी हैं। रेड इंडियंस जो ट्राइबल एरिया है, ट्राइब्स हैं, वो आपके निवास करेंगे उत्तरी अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में, यूएसए, कनाडा और आपका मैक्सिको में। रेड इंडियंस, रेड इंडियंस ध्यान रखें, ये जनजाति मिलेगी आपको उत्तरी अमेरिका। वैदा जनजाति आपने खूब नाम सुना, अपना पड़ोसी है श्रीलंका में, वैदा जो जनजाति मिलेगी आपको श्रीलंका में। यहाँ से क्वेश्चन, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आज के सेशन से, बहुत लंबा नहीं करेंगे इस सेशन को। ओस्तियाक, याकूत, तुंगू, युकागीर, चुकची, चुकची समुद्र भी है, चुकची सी है यहाँ पे, युकागीर है, याकूत है, सारे के सारे अटपटे से नेम जरूर लग रहे होंगे, लेकिन एशिया का, एशिया महाद्वीप है मान लो आपका, इस प्रकार से ये एशिया महाद्वीप, इधर से अपन देखें यूरोप से जुड़ा हुआ, और यहाँ पे आप देखेंगे तो एशिया महाद्वीप, ये एशिया महाद्वीप का नॉर्दर्न वाला पार्ट है। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे खत्म होएगा ये एशिया महाद्वीप इस प्रकार से। तो ये ऊपर वाला जो साइबेरिया का जो रीजन है, साइबेरिया, तो ईस्टर्न वाला पार्ट है, ईस्टर्न साइबेरिया रीजन में ये वाली जनजाति आपकी रहती है। तुंगू, याकूत, युकागीर, चुकची, चुकची सी यहीं पे है, ये वाला जो सी है यहाँ पे, चुकची सी यहाँ पे स्थित है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये जनजाति आपकी एशियाई टुंड्रा रीजन में, साइबेरिया का जो रीजन है, एशियाई टुंड्रा को क्या बोलते हैं आपके, साइबेरिया बोलते हैं यहाँ पे, साइबेरिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बिना देरी के। फिर आपकी जूलू जनजाति है, जूलू जनजाति है, अभी जो जुलू जनजाति है आपकी वो निवास करती है दक्षिणी अफ्रीका का नेटाल प्रांत। मैं नाम भूल रहा हूं, लेकिन दक्षिणी अफ्रीका के एक प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट थे जो इंडिया भी आए थे। <coughs> वो जो प्रेसिडेंट थे आपके, वो दक्षिणी अफ्रीका की जुलू जनजाति से ही आते थे। उनका नाम एग्जैक्टली मैं याद नहीं कर पाया हूं, I am sorry. तो जुलू जो जनजाति है आपकी, वो है आपकी दक्षिणी अफ्रीका का नेटाल प्रांत, कोई भी स्टेट हो गया साउथ अफ्रीका में, अफ्रीका का साउथ। सेमांग या फिर सेमांग या समांग, ये जनजाति आपकी मिलेगी मलेशिया में, इंडोनेशिया के नॉर्थ में आपका मलेशिया एशिया में ही आता है। समांग, सेमांग जनजाति। बुशमैन को तो कोई नहीं भूल सकता, कालाहारी मरुस्थल है आपका, कालाहारी मरुस्थल हो गया, कालाहारी मरुस्थल है आपका कहां पे, दक्षिणी अफ्रीका में, बुशमैन। युकागीर, युकागीर आपने पहले देख लिया है पिछली वाली स्लाइड में। युकागीर अपना साइबेरिया, साइबेरिया रीजन है आपका टुंड्रा प्रदेश। टुंड्रा प्रदेश भी कहां पे है आपका, एशिया में। एशिया वाला जो साइबेरिया का रीजन है, टुंड्रा प्रदेश है, उसको साइबेरिया कहा जाता है। याकूत, युकागीर या फिर चुकची जो अभी नाम आए थे, इसका नाम है। आगे बढ़ते हैं, बद्दू है आपका, बद्दू जनजाति मिलेगी आपकी अरब में। अरब, बद्दू जनजाति है आपकी अरब, सऊदी अरेबिया का अरेबियन पेनिनसुला है। आइनू जनजाति, आइनू नाम से पता लग रहा है आपका जापान में। होटेंटोट, होटेंटोट है आपका कालाहारी मरुस्थल का बोत्सवाना। ये जो अफ्रीका का ये मैप है, इस प्रकार से आप देखेंगे तो यहाँ पे साउथ अफ्रीका है, तो यहाँ पे ऊपर बोत्सवाना है। जो कालाहारी मरुस्थल है साउथ अमेरिका के नॉर्थ में और बोत्सवाना में यहाँ पे फैला हुआ है। तो यहाँ पे जो जनजाति मिलती है वो होटेंटोट, कहते हैं उसको, होटेंटोट। पिछली वाली थी वो जूलू थी, जो जूलू जनजाति है वो भी आपकी कालाहारी में या आपका दक्षिणी दक्षिणी अफ्रीका में यहाँ पे मिलती है। होसा, होसा जो जनजाति है आपकी नाइजीरिया के मूल निवासी है, अफ्रीका के यहाँ पे वेस्टर्न वाला जो ईस्टर्न पार्ट हो ये वेस्टर्न वाला, यहाँ पे नाइजीरिया है, नाइजीरिया के मूल निवासी होसा, होसा ध्यान रखना यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे ये लास्ट स्लाइड है इसकी जनजातियों की, तो यहाँ पे आप देखेंगे फल्ला कृषक है, जो फल्ला एग्रीकल्चर, ये सारे के सारे जो जनजाति वाला जो एरिया है इस रीजन में, जो नील नदी की घाटी है, इजिप्ट वाला जो एरिया है, इजिप्ट वाला या फिर मिस्र जिसको बोले, मिस्र वाला रीजन है नील नदी घाटी में, वहां पे जनजातियां रहती हैं कौन सी, फल्ला कृषक, एग्रीकल्चर करती हैं। नील नदी की वजह से बहुत फर्टाइल एरिया है वहां पे। आई बात समझ में? अफरीदी आप कौन भूल सकता है शाहिद अफरीदी को, तो अफरीदी जनजाति आपकी मिलेगी पाकिस्तान में, ठीक है। मगियार या फिर हिग्रेटी, ये आपकी पूर्वी यूरोप वाला, यूक्रेन या फिर ये स्टेपीज वाला रीजन भी आता है, लेकिन स्टेपीज के नॉर्थ में। स्टेपीज का तो खिरगीज हो गया, स्टेपीज खिरगीज एक जैसे नाम है। मगियार या फिर हेग्रेटी आपकी ईस्टर्न यूरोप का, ये यूरोप है आपका, इसका ईस्टर्न वाला पार्ट, इस पार्ट में आप देखेंगे तो यहाँ पे माया जनजाति का नाम सुना होगा आपने, माया सभ्यता का यहाँ पे नाम सुना होगा, सिविलाइजेशन। सीधी सी बात है लैटिन अमेरिका के मैक्सिको कंट्री में, मैक्सिको। और यहाँ पे लास्ट है आपका बोअर, बोअर जनजाति आपकी मिलेगी दक्षिणी अफ्रीका में। तो इसी प्रकार से आपकी रिवीजन सीरीज अपनी चालू स्टार्ट की है, अपन ने स्टार्ट की है, जिसमें कुछ कुछ जो महत्वपूर्ण टॉपिक है पूरी Geography को, उसको अपन जितना कवर कर सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए, तो इसको अपन कवर करने की कोशिश करेंगे। सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेंगे, यहां से एक क्वेश्चन आने का 99% क्या 100% चांसेस हैं, और ये बात अपन एग्जाम के बाद में भी करेंगे, यहां से कितने कितने क्वेश्चन उठ के आए हैं। चलिए ठीक है, नए टॉपिक के साथ में फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, और चैनल को सब लोग सब्सक्राइब करें, इतना ही प्यार दिखाते रहें। थैंक यू सो मच, जय हिंद।